So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में कुछ मल्टीपल शेयर्स को हम डिस्कस करने वाले हैं। इसमें NMDC, Vedanta, Tata Steel, split dividend और एक बोनस शेयर, इन सारे ही शेयर्स को हम इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाकर चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। NMDC लिमिटेड के साथ वीडियो की शुरुआत होंगी। एक सौ अट्ठावन रुपये चालीस पैसे के लेवल पे शेयर ने क्लोजिंग दी। पाँच रुपये तक की गिरावट हमें शेयर बताता हुआ भी नजर आया है। 3.06% के बेसिस पे ये शेयर अगर आप देखते हो तो गिरा है। फाइव डेज़ में स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिलती है। खास गिरावट 17 अक्टूबर के बाद नज़र आती है, जिसमें शेयर 17 अक्टूबर से 20 अक्टूबर यानी देखा जाए तो बिल्कुल तीन दिनों के अंदर अंदर सात रुपये नौ नब्बे पैसे के अराउंड ये गिरा। वही अगर बात कर लें, एक महीने में ग्रोथ है, स्टॉक ने अच्छी ग्रोथ बताई है। छः महीने में अड़तालीस रुपये और एक साल में सत्ताईस रुपये, तो ग्रोथ यहाँ पर अच्छी नज़र आती है। तो शेयर के लेवल्स हमें देखने हैं, तो लेवल को हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अपसाइड की ओर के जो 163 के अराउंड का जो लेवल था, उस लेवल के अराउंड से शेयर में गिरावट आना स्टार्ट हुई। स्टॉक अगर आप देखोगे कहीं ना कहीं यहाँ पर एक डबल टॉप बनाता हुआ नजर आया। इस लेवल के ब्रेकडाउन के बाद शेयर अगर आप देखोगे कंटिन्यू एक फॉल बताता हुआ यहाँ पर नज़र आया है। इस पर्टिकुलर रेंज पे यहाँ पर ये जो शेयर है एक अच्छा सपोर्ट लेता हुआ यहाँ पर दिखाई दिया है। एक अच्छे सपोर्ट लेता हुआ ये शेयर नज़र आया है और इसी सपोर्ट के साथ ये जो स्टॉक है हमें लग रहा है कि कहीं ना कहीं 163 रुपीज़ के अराउंड ये अगेन एक बड़ा पुल बैक लगा सकता है, एक अगेन एक अच्छी बढ़त यहाँ से बता सकता है। तो यहाँ पर हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ऐसा हो, हम देखते हैं आगे कि होता है या नहीं। बट डाउन साइड की ओर से ये लेवल इतना इंपॉर्टेंट क्यों है और ऊपर से लेवल से रिजेक्शन क्यों मिला, तो ये चीज़ हम यहाँ पर क्लियर कर लेते हैं। वन आवर के टाइम फ्रेम पर हम पहले देखते हैं, तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर देखें तो एग्जैक्टली स्टॉक में एक फॉल आया था इस पॉइंट से, ठीक है, और यहाँ से भी। तो यहाँ पर मैंने एक चीज़ आपके साथ डिस्कस की थी कि ये जो शेयर है कहीं ना कहीं यहाँ पर एक head and shoulder type pattern बनाने की कोशिश कर रहा है। एग्जैक्टली वही पॉइंट आप यहाँ पर देख सकते हो। शेयर यहाँ पर एक head and shoulder type pattern इसने बनाया और यहाँ से एक फॉल आया। तो इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पे अगर ये शेयर अगर देखोगे आप तो ये स्टॉक सपोर्ट ले सस्टेन करके भी फॉल बता सकता है, तो इस पॉइंट का ध्यान रखो। और डाउन साइड की ओर से इसने इतना बड़ा सपोर्ट कैसे लिया है, तो कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन के अराउंड ही ये शेयर हमें सपोर्ट लेता हुआ यहाँ पर नज़र आता है।
तो ये ट्रेड लाइन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और ये ट्रेड लाइन और डाउन साइड की ओर अगर ब्रेक होती है तो ये शेयर और एक फॉल बता सकता है। तो अभी के लिए ये जो लेवल है 163 का लेवल इतना इंपॉर्टेंट क्यों है वो हमने देखा। और वही अगर हम देखें तो वन वन डे के टाइम फ्रेम पर भी, सॉरी वन वीक के टाइम फ्रेम पर भी आपको काफ़ी कुछ चीज़ें देखने को मिलेगी। 163 के लेवल से पहले भी NMDC एक बार फॉल बता चुका है। यहाँ से इस पॉइंट से गिरावट रही। एक inverted head and shoulder type pattern इसने बनाया था। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ने रैपिड ग्रोथ बताई बट सस्टेन अभी तक नहीं किया है, तो यहाँ पर ये सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है और 163 के लेवल से गिरा था तो इस कारण से यहाँ से भी फॉल आ रहा है, बट 163 का लेवल अगेन ब्रेक होता है तो शेयर में यहाँ पर रैपिड ग्रोथ नज़र आ सकती है। इस पॉइंट को भी नोट डाउन कर लेना। अब बारी आती है VEDANTA की। गिरावट नजर आई है लास्ट ट्रेडिंग सीजन 223.15 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग, और वही अगर देखें चार रुपये तक की गिरावट। 1.76% के बेसिस पे शेयर में गिरावट रही। पिछले पाँच दिन में भी यहाँ पर ये शेयर दो रुपये पाँच पैसे एक महीने में बढ़त रही, बट उसके बाद यहाँ पर अठारह अक्टूबर के बाद जो गिरा है ये शेयर काफ़ी हद तक गिरा है। इस पॉइंट को ध्यान रखो। लेवल इंपॉर्टेंट है तो लेवल को हम डिस्कस करेंगे। लेवल को हम देखने वाले हैं पहले फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर कि फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर स्टॉक क्या यहाँ पर कर रहा है, क्या परफॉर्म है। तो बैक टू बैक स्टॉक में पिछले कई टाइम से हमें एक गिरावट ही नज़र आती है। एग्जैक्टली आप यहाँ से देख सकते हो यहाँ पर 230 का जो 32 का जो लेवल है, ये वाला और ये वाला, इस पॉइंट से स्टॉक कंटिन्यू गिरा है, इस पॉइंट से कंटिन्यू ये शेयर गिरा है। इस पॉइंट को ध्यान में आप रखो, यहाँ पर एक बड़ा हॉल कंटिन्यू हुआ है। तो आने वाले टाइम में ये शेयर कहाँ पर सपोर्ट ले सकता है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो ऊपर से हमने पहले भी एक ट्रेड लाइन बनाई थी। इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को ये शेयर काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर फॉलो कर रहा था। ऊपर की ओर के ब्रेकआउट भी देने की कोशिश की। एक मिनट, टू our के थ्री आवर के टाइम फ्रेम पर हम देखते हैं इस पर्टिकुलर रेंज को। हाँ ठीक है, तो यहाँ पर आप देखो इस पॉइंट से गिरावट आई थी, एक बड़ा ह्यूज गैप डाउन भी रहा, उसके बाद तो शेयर कंटिन्यू गिरा और यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ से रिजेक्शन, और अगेन हमें लग रहा था कि यहाँ से ब्रेकआउट के बाद शेयर ऊपर की ओर जाएगा, बट वो चीज़ हमें यहाँ पर देखने को नहीं मिली। स्टॉक ने सीधा यहाँ से भी एक रिजेक्शन लिया और एक कंटिन्यू फॉल बता रहा है। तो ये फॉल जो है हो सकता है कंटिन्यू हो जाए, बट वही अगर ए, एक बार हाई वॉल्यूम के साथ इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन के ऊपर सस्टेन कर जाता है तो शेयर में हम उम्मीद कर सकते हैं कि हाँ एक बड़ी रेंज यहाँ पर बने, एक बड़े लेवल यहाँ पर हमें देखने को मिले। इस पॉइंट को भी नोट डाउन कर लो। और वही अगर हम बात कर ले डाउन साइड की ओर, तो कहीं ना कहीं डाउन साइड की ओर अच्छे एक सपोर्ट हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, एक अच्छा सपोर्ट यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है।
डाउन साइड की ओर से अगर हम देखें तो ये जो शेयर है इस पॉइंट से एक बड़ी ग्रोथ बताता हुआ नजर आया, अगेन ये फॉल बताता हुआ नजर आया और यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा रहा है। तो यहाँ पर एक सपोर्ट भी है शेयर के पास, इस पॉइंट को भी आप नोट डाउन करके यहाँ पर रख सकते हो। तो इसके ऊपर भी आपको फोकस करना है और थोड़े बड़े टाइम फ्रेम पर यानी वन वीक के टाइम फ्रेम पर देखें तो बिल्कुल यहाँ पर वही पॉइंट हमें नज़र आता है। ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है क्योंकि इस पर्टिकुलर लेवल को अगर हम थोड़ा और यहाँ पर एक्सपांड करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस रेंज पे पहले कई बार ये सपोर्ट भी ले चुका है, कई बार यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो। मैं वन मंथ वन मंथ के टाइम फ्रेम पर आपको बता देता हूँ। हाँ, तो एग्जैक्टली यहाँ पर अगर हम देखें तो शेयर में इस पॉइंट पे एक बार सपोर्ट इसने लिया है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर ये सस्टेन करके एक बार फॉल भी बता चुका है, इस पॉइंट को ध्यान रखना है। और यहाँ पर काफ़ी टाइम इसने कंसोलिडेट भी किया है, इस पॉइंट को भी आप ध्यान रखना है। तो ये पॉइंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ से अगर सस्टेन कर लेता है तो एक बड़ी ग्रोथ यहाँ पर नज़र आ सकती है, इस, इस चीज़ के ऊपर भी फोकस आपको करना है। बारी आती है TATA STEEL LIMITED की। 123.10 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग है, 2.90 रुपीज़ के अराउंड तक की गिरावट है। पाँच दिन में दो रुपये पचहत्तर पैसे ये शेयर गिरा, एक महीने में चार रुपये तीस पैसे। और वही अगर हम बात करें इसके लेवल की तो क्या लेवल है इसमें वो हम डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम पहले बात करने वाले हैं फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर कि शेयर में क्या देखने को हमें मिल जाता है। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो स्टॉक में गिरावट नज़र आती है, ऊपर के पॉइंट से स्टॉक बिल्कुल एक फॉल कंटिन्यू इसने किया है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर 19 तारीख की अगर बात करें तो कहीं ना कहीं एक राइजिंग वेज टाइप चैनल बना और 20 तारीख को यही से सस्टेन करके शेयर जो है कंटिन्यू एक गिरावट बताता हुआ नजर आया। एक प्योर प्राइस एक्शन यहाँ पर वर्क कर रहा है, इस पॉइंट को आप ध्यान में रखो। और डे वन के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं अब एक सपोर्ट के नियर ये शेयर खड़ा है, तो ये सपोर्ट लेता है या नहीं हमें कल ही पता चलने वाला है। और बिल्कुल यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो शेयर है इसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया था कि ये cup and handle type pattern बनाने की कोशिश कर रहा है। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक सस्टेन कर सकता है और सस्टेन करने के बाद एक बढ़त बता सकता है, बट ये लेवल ही अगर आ, आ, फॉल बता दिया, इस लेवल को ही ब्रेक कर दिया तो एक फॉल भी आएगा। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि डाउन साइड की ओर से भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो डाउन साइड की ओर से अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं ये इस पर्टिकुलर पॉइंट्स पे सपोर्ट ले रहा है। कई बार ऑलरेडी ये सपोर्ट ले चुका है, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो। तो यहाँ पर भी सपोर्ट लेके या तो ऊपर की ओर जाएगा या फिर ब्रेकडाउन देके सीधा डाउन साइड की ओर आएगा। तो ये पॉइंट भी ध्यान रखने हैं। अब बारी आती है कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स की जो यहाँ पर बोनस डिविडेंड दे रहे हैं। पहले हम बात कर ले डिविडेंड शेयर की, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं स्ट्राई रेनिक्स परफॉर्मेंस मटेरियल लिमिटेड एक तेरह सौ छब्बीस रुपये का शेयर कंपनी की ओर से दिया जा रहा है डिविडेंड। डिविडेंड की बात की जाए तो कंपनी की ओर से डिविडेंड है बाईस रुपये पर इक्विटी शेयर का डिविडेंड है। इकतीस अक्टूबर से पहले बाय करोगे तो बिल्कुल मिल जाएगा। फिर बारी आती है यहाँ पर एक बोनस शेयर की, Shri Venkatesh refineries limited one ninety eight rupees का स्टॉक है। कंपनी की ओर से दिया जा रहा है यहाँ पर बोनस वन एस टू वन का, एक शेयर के ऊपर एक बोनस का शेयर सत्ताईस अक्टूबर से पहले बाय करना होगा। फिर बारी आती है एक इंपॉर्टेंट शेयर की, शाशी Shashijit infra project limited engineering and construction sector का share thirty seven rupees thirty seven point zero rupees का ज़ीरो वन रुपीज़ का स्टॉक है। वही अगर हम बात कर ले स्टॉक टेन इस टू का स्प्लिट होने वाला है सत्ताईस अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से बाय करते हो, पहले बाय करते हो तो आपको दो शेयर दस शेयर में टूटते हुए नजर आने वाले हैं। I hope video आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, कोई भी शेयर में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना।